शापूर उपमंडल के बो में भरवबारी में भेट बक्रिया संग फसे भेट पालकों के लिए नोडल कलब मोरच की युबग फरिष्टा बन कर आए बो के खबरू जर्ना के पास दो दिन से लगातार हो रही भारी बारिश के चलते हुए बरवबारी में भरमोर निवासी गदी पुहाल दुली ट्रामब उनका बेटा संजे कुमार तीन सो चालिस भेट बक्रियों के साथ फस गहते इसकी सुचना मिलते ही मोरच बंगार्ब गडगून के युबा अपनी जान की परवा किये बेना बेट पालकों पर भेट बक्रियों का रेस्क्यू करने निकल पड़े और युबाओं ने टीम बना कर तीन से चाल फीट परप में बेट बक्रियों के लिए रास्ता बनाया औ वो के खबरू जर्ना के पास दो दिन से लगातार हो ही बारिश के चलते हुई परवारी में बरमौर निवासी गड़ी पुहाल दुली राम वो उनका बेटा संजे कुमार 340 बेट बक्रियों के साथ फंस गए हैं इसकी सुचना मिलते ही मोरच बंगार्ब गडगून के यु वो उने टीम बनाकर 3-4 फीट बरव में बेट बक्रियों के लिए रास्ता बनाया और उन्हें मोरच गाम में पहुंचाया रस्क्यू टीम में मदन सी उत्तम सिंग, अशोक कुमार जोगिंदर सिंग, सुरजीत सिंग केवल सिंग, आदि स्थनी लोगों ने बेट बक्रियों उन्हें बताया कि बेट बेट बक्रियों को लेकर बरमौर से इंदोराज आ रहे थी, पिछले दो दिनों से बेट खबरू में ठहरे हुए थी, लेकिन आचानक रात को भारी हिमपात हुआ सुबा होते ही, उनकी बेटे बक्रियों बरव में डूप चुके थी, जिसके चलते सुबा उनका बेटा मदद मांगने के लिए गरगून गाम पहुँचा, जहांसे उसने मोरच के विवाओं से संपर्क साधा, जिस पर 25 से 30 विवाओं ने एकत्रित होकर खबरू से उपर पहार में फंसी 300 के करीब बेड बक्रियों को बरव से निकाल कर मोरच तक ले आए, ब शाम तक 300 बेड़े निकाली जा चुके थी और 40 बाकी बच्टी थी, अभी जो सुचना मिली है उसमें 40 बेड़ों को भी निकाल कर बेड पालक को सौप दिया गया है, माते बेड बक्रियों को ये फंसने की सुचना थी, जबकि कि किसी भी बेड़े के फंसने की कोई सुचना नहीं थी, हमारा फिल्ड स्टाप लगा हुआ है, तथा सभी बेड बक्रियों को निकाल लिया गया है बेड पालक तो नहीं कोई कजी कोड नहीं, कोई इंसान की फंसने की कोई ख़बर नहीं थी, सिब बेड़ों की फंसने की ख़बर थी, तो हमारा जो फिल्ड स्टाप है, कल शाम से लगा हुआ था, और